बॉलिवुट की पॉपुलर एक्टरे शिल्पा शेटी और उनका परिवार इस वक्त बेहत बुरे दोर से खुजर रहा है दरसल शिल्पा के पती और बिजनस टाइकून राजकुंदरा इस वक्त जेल में है राजकुंदरा पर अडल्ट मूवीज बनाने उन्हें OTT प्लेटफॉर्म्स पर अप्लोड करने का गंभी आरोप लगा है इसी आरोप के चलते राजकुंदरा बुरी तरह से फस्ट चुके है राजकुंदरा को 14 डेज की जुडिशिल कस्टरी में फिजा गया है फिलहाल देखा जाए तो राजकुंदरा मामले को लेकर कई नई अपडेट्स भी आ रहे हैं राजकुंदरा की गिरफतारी के बाद शिल्पा शेटी और उनकी बेहन शमिता शेटी ने सोशल मेडिया के जरिये अपने दिल की बात ही रखी है शिल्पा ने जहां एक और स्टेट्मेंट जारी किया और लोगों से प्राइवेसी का सम्मान करने की अपील की थी तो वहीं उनकी बेहन शमिता शेटी भी मॉटिवेटिंग मैसेजिस लिखती हुई नजर आ रही है एक बार फिर से शमिता शेटी ने सोशल मेडिया पर पोस्ट शेर किया है और अपने दिल की बात लिखी है आखिरकार शमिता ने क्या लिखा है आईए जानते हैं हमारी इस रिपोर्ट के जरिए दरसल हाल ही में शमिता शेटी ने इंस्टेग्रैम स्टोरी पर एक मॉटिवेशनल पोस्ट लिखा है और इस पोस्ट के जरिए शमिता ने लिखा है एक बहुत ही मुबारक सुभा शमिता लिखती हैं अपने दिल में मौजूद विवेक की सुनो, दिमाग में मौजूद फिक्र की नहीं और साथ ही साथ शमिता लिखती हैं A Very Blessed Morning इस तरह से शमिता यहां पर मौटिवेशनल पोस्ट शेर करती हुई नजराई है शमिता ने सोशल मीटिया पर इस से पहले भी कई पोस्ट शेर किये हैं और अपनी दिल की बात को रखती हुई नजराई हैं इस मुश्किल खड़ी में शमिता शेटी अपनी बेहन शिल्पा शेटी का साहरा बनी हुई है हर सुख और दुख की घड़ी में अपनी पहन शिल्पा के साथ खड़ी हुई है वर्क फ्रंट के बारे में बात की जाए तो पीते कई दिनों से खबरे आ रही है कि शमिता शेटी आप सभी को नज़र आएंगी बिग पॉस OTT में ऐसा खबरों के मुताबिक दावा किया जा रहा है हमारे इस रिपोर्ट में इतना है तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन यूज